उसके बाद वेस्टिज में जबर्दस लीडर बनने के लिए आपको क्या करना है उसके उपर मैं बात करता हूं सबसे पहले आपको अपनी सोच को सकारात्मक बनाना है क्या करना है आपको अपनी सोच को सकारात्मक बनाना है क्योंकि अगर आपकी सोच सकारात्मक नहीं है तो बहुत बड़ा काम नहीं कर सकते हैं, सकारात में के साथ सोच को बड़ा भी बनाना है, दो दोस्त थे, बस के अंदर जा रहे थे, तो बस में जाते हैं थे क्या हुआ, एक दोस्त को भूग लगी, बस कहीं रुक नहीं रही थी रस्ते में, और दूर दूर तक कोई खाने की ची तो दोस्त ने का अगर सोचना है तो यार काजू बदाम के बारे में सोचले मुफली के बारे में क्यों सोच रहा है अगर सोचने से ही मजा मिल रहा है तो काजू बदाम सोचना मुफली के बारे में तो हम क्या करते है छोटा सोचते हैं बड़ा कभी सोचते ही नहीं है और जब दूसरे तरीके से हमारे गरंतों में बोला गया, वो क्या बोला गया है, कि पूरे दिन इंसान के जीवन पे, पूरे दिन इंसान की जीव पे, एक सेकंड ऐसा आता जिसमें सरस्वती मा बैठी होती है, सुनाया आपने बच्पन में? बोलते हैं ना बड़े बुजरुक, यह त आज लाइट ना चलिए, रिस्तिधार आ रहें, आज लाइट ना चलिए, क्या होता है? चली जाती है ना? नहीं बाइक और कार लेके आए, पहले बहुत दोस्तों की बाइक और कार चलाई, लेकिन नहीं रेके आए हैं, दिमाग में होता है कहीं लग ना जाए, कहीं लग न जाए कहीं नाख नाख जाए स्क्रेच नाख जाए सामतर क्या होता है तो जो सोचोगे वह आपके साथ होता है तो क्या सोचना है आज के बाद क्या सोचना है क्राउन बनुगा क्राउन बनुगा क्राउन बनुगा क्राउन बनुगा क्राउन बनुगा बन जाओग एक दिन तो मिटिंग कर नम कर घड़ जाना है हैं तो नहीं मिलेगा कुछ यह हकीकत बता रहा हूं मैं आपको यह 100% तो मैं इनकार नाईन सौन्स वाह Return करेका है और मैंस्मम लोग यह काम करते हैं को समपर्क में जाते नहीं है बलकि इतने चतुर होते हैं एक फ reiterated ब्लैक्रिस्ट में डाल देते हैं घर वाले से सा tuna करहें ठीक है तो अपलाइंक wizards करने हैं फंड़ेम के साथ यूजर बनना यह इसके ऊपर मैं कर सकते हैं करसकते हैं इंवांटाु मूरी नमस्चेय सरी मेरे घर में जो भी फिर यूज उता है अगर वो product Westage के अंदर है तो आज के बाद वो product Westage से ही आएगा ये मैं अपने आपसे वादा करता हूँ एक बार ताली बजा लिए आप करके तो देखिए एक साल भई इतने साल से बाहर का product खा रहे हो एक साल इमानदारी से 100% वेस्टीज प्रोडेक्ट खाके तो देखो, मिलेगा या नहीं मिलेगा, ठीक है, चलिए, उसके बाद अपने अप्रोडेक्ट जब यूज करोगे, तो डाउट आएंगे, डाउट आएंगे न, कहां जाने, क्या लगेगा सबसे पहला डाउट, प्रोडेक्ट, महेंगा है, व असली मिलता है, तो नुकसान देता है, दिक्कत होती है, पसंद नहीं आता है, उधारन के तौर पर सब्जा देता हूँ, मैं शेर से बिलोंग करता हूँ, मान लीजिए, आज मैं सुल्तानपुर आके रहा, विपुल जी के घर के अंदर गाय भेंस बंदी हुई है, इन्हों मैंने पी लिया, इन्होंने जो सब्जी दी उसके अंदर खूब सारा देसी गी था, रोटी को ऐसे नहीं चोड़ो तो कटोरी बर जा उतना देसी गी था, इन्होंने बहुत देसी की मुझे पिलाया, दूद पिलाया, सुबेरे क्या होगा, अच्छा वो किस वए से हो रहे ह क्योंकि वो देसी गी, ओरिजनल और गी है ना, वो मुझे हजम नहीं हुआ, क्योंकि हमें डाला खाने की आदत पड़ी हुई है, चैमिकल वाला खाने की आदत पड़ी हुई है, तो ये प्रोडेक्ट आपको महंगा लगेगा, जबकि महंगा है नहीं, आपकी नॉलिज नह है अप्लाइं के साथ तुरंद बैठो यह प्रोडेक्ट सस्ता कैजा सीको ठीक है तो अप्लाइं के साथ बैठना है उसके बाद आपने जानकार लोगों की लिश्ट बनानी है मैंने बता दिया है यह बहुत ज्यादा जरूरी है इसके बगार काम नहीं चलेगा उसके बाद ज मेरी शुरुवात थी और शुरुवात होने के बाद मेरे को बोलना नहीं आता था बहुत डर लगता था आज एक लाख लोग आदमें बैठा दो मेरे सामने मैं बोल सकता हूं उसके पीछे रीजन जाना चाहतो क्या है हमने प्रोग्राम का युजन किया और मेरी एक अप्ला प्रोग्राम के बाद मेरे पैरों के लिए जमीन फट गई हो और सीता जी की तरह समागी समा जाओंगा मैं अभी बोला नहीं उनने मेरा आशिरवाद है तुम बोलोगे अच्छा बस बगवान का नाम लिया उनका आशिरवाद लिया स्टेज पे चड़ गया कुछ ऐसा काम ने मुझे ही करना है इतना बढ़िया सेमिनार हुआ खतम करने के बाद मैंने का चलो रस्ते में का घर पड़ता है मैं मिलता हुआ जाता हूं सब कुछ निप्टा के जब मैं गया तो उन्होंने नमकीन मंगाई चाय मंगाई और गरम गरम चाय पी रहे हैं और अजे जी आज आज आपने बहुत बढ़िया बोला बहुत बढ़िया प्रोग्राम हुआ आपको बहुत बहुत शुब कामना है मैंने सर वो तुतलापन कहां गया चाले कैरे मेरे को चाले थे ही नहीं मतलब कैरे मैंने जान बुच के बोला था मैंने ये बात आपको जान बुच के बो उसको गलत वे मतले ना कि आपका अपलाइं प्लाइं नहीं देना चाहता है। वो आपको ट्रेंड करना चाहता है कि आप एक बहुत अच्छे लिडर बन जाओ। बिजनिस उसका चलता है जो प्लान देना जल्दी सी जल्दी सीख लेता है। तो जब one to one plan हो आप बैठे हैं आपका applying बैठा है और guest बैठा है तो जब applying plan दिखा है तो आपका पूरा focus plan पे होना चाहिए plan को ध्यान से सुनना है लेकि लोग पता क्या करते हैं उसने mobile में game खेलना शुरू कर देते हैं अगर plan applying दे रहा है तो बिजने तो क्या होगा बिजने जीरो तो खुद देना सीख लो क्या दिखका थे ठीक है बहुत सिंपल प्लान है तो जल से प्लान देना सुरू करें dress code को अपनाना है किसको अपनाना है आप क्या हैं इसके अंदर इसका पूरा नम क्या वेस्टिज बिजनेस ठीक है आप किसमें है तो बिजनेस में गें सिए यह नहीं ग्राइब रहा अच्छे कैसे लग रहे हुआ पता ही कैसे लगने सब्सक्राइब है कहीं कामी तो अब आदमी गर और बताएंगे कि मैं तेरी जिंदिगी चेंज कर दूंगा तो कहा है यार लगता है यार कर देगा बंदे ने अपनी तो कर रखी है पैरों में चपपल टूटी हुई है दाड़ी बड़ी हुई है शट भार निकली है कपड़े गंदें बाल बिखरे हुए है और आप जाके कह मता क्या है उनकी सोच यह है उन्होंने ड्रेस कोट क्या बनाया वाइड शेट और ब्लेक पैंट गरीव से गरीव इंसान के घर में आपको मिल जाएगी मैडम एक बार आपको बलाना चाहूंगा एक और मैडम के लिए एक बार जोड़ा ताली बजाएगी अच्छा की कि बहन आज इनके साथ बैठी हुई है वरना मेरी बहन तो मिटिंग में नहीं आती तो ताली बजादो दोर दाते एक भाई का अपनी बहन को दुनिया का सबसे बड़ा को गिफ्ट है तो वेस्टीज है और एक बहन अगर अपने भाई को बिजने समझा रही है तो दुनिया क्या करूँगा बड़िया कंपनी का ब्रैंडिट सूट पहना बड़ियोगी बड़िया समया 5 000 वाली 2000 लागांगा बड़िया सा कंपनी के मालिक ने का इस जंजट कोई खतम करो दो हजार करोड का जो मालिक है ना सर वो भी आपको इसी ड्रेस में स्टेज पर मिलता गौतम बाली एक बार जोड़ दातारी ब्याद हो आप लाखो रुपे के कपड़े रोज पहनो आप करोड़ पती नहीं बन सकते लेकिन सिच्वेशन को थोड़ा चेंज करता हूं मालीजी मैं आता और कुर्टा पजामा पहन रखा होता और यह ट्रेनिंग में आपको दे रहा होता कैसा लगता आपको है ना बदलना जरूरी है ना तो सर के लिए मैडम के लिए लिए बार जोड़ दाता लिए पहनेंगे तो अब टाइव आई है सब कुछ और पता आपको बिजनेश क्यों नहीं चलता आप गिडगडाते हो सामने वाले के सामने यार भाई जुड़ जाना यार भाई तू ही पहला व्यक्ति है तू जुड़ेगा तो मेरा बिजनेश चलेगा आएगा यह निए वह क्यों आएगा है क जल्दवाजी में क्यों हो आप पता है क्या करो सबसे पहले ज्वाइन करो फस्ट क्लासी वाइट शेट लो 400 रुपे की टाई आती है एक बार की इन्वेस्टमेंट है जब से मैंने बेस्टिज बिजने को शुरू किया है डेड़ साल से यह है दूसरी टाई अस तक खरीदी न हो रहा था कि एक सूट अगली बार जब मैं आऊंगा तो एक सूट में सुल्तानपूर उदर के आना में लखनों में रखोंगा अपना जो लखनों मेरी मिटिंग देखते हैं उनके गर पे एक विपल जी घर पर अल्रेडी रखोंगा जहां मेरी मिटिंग चलती है वाँ पर साथ सूट रख दूंगा कपड़े लेकर आने की पहनो और शुरू हो जाओ यह सोच किसे ने बना दी वेस्टीज ने वरना लोगों के पास तो साधी का सूट मिलता है पहले पापा पहनता है फिर बेटे को पहना देता है और कईयों को देखना वहां पर पापा का सूट पह पहना देख पारा है कौने में खड़ा हुआ शरमारी विचारे को पापा कर देती है तो यह चेंज कर देती आपको ठीक है तो कहने का मतलब ड्रेस कोड़ को अपनाना अपना सकते हैं बिजनिस कर रहे हैं तो बिजनिसमें जैसा दिखना है तो जब भी यहां पर आए पता अब कोन सा डिस्ट्रीविटर आपको मिल जाए इसलिए अग्रेजियों ने कहावत बनाई है फर्स्ट इंप्रेशन इस दा लास्ट इंप्रेशन आप अपने आपको नहीं बदलोगे दुनिया आपकी बात को अब करना क्या है मैं आपको बताता हूं टेक्निक क्या पनानी ह लोगों को एकदम जाके अप्रोच मत करो आप क्या करो एक वाइट शर्ट लो टाई लो सूट लो सूट भी नहीं ले रहे तो टाई शर्ट और ब्लैक पंट चल जाएगा ठीक है यह पहनने के बाद बड़िया सा एक फोल्डर या बैग लो हाथ भी और अपनी गली से निकल बिलां बड़िया से यह को बढवे ठेक है ठीक है और जैसी उनके बराबर से निकलो रोज पर रोज किया बोलते थे और वही का है कैसा है इसी तो बोलते आ अब जैसे निकलो को और भी गौशी अिखिलोगर वो हर फोलते हैं इत allt л offering का सफ़र करें कि जिसभी सूटर मतलब होता है good more earning तब जब जागो तब सवेरा good morning ठीक है उनको good morning बोलो हाथ मिलाओ रोज उनके सामने आदा गंटा चर्चा करते थे किसी चीज के बारे में आज चर्चा नहीं करनी है तुरंत निकल जाओ, कहां जा रहा है, यह लेट हो रहा है, मेरी मिटिंग है आज, कोई वेस्टी की चर्चा नहीं करनी, कोई कुछ नहीं करनी, देख उन्होंने लिया आपको, तुरंत निकल जाओ, बाहर कोई खेद काली बढ़ा है, वहाँ पर चद्दर डालो, दो गंटे स सो जाओ, वापिस आजाओ, खीक है, गली में फिर खड़े मिलेंगे, फिर हाथ मिलाओ, यार आज की मिटिंग बहुत जबरदस्त रही, और फिर घर में चले जाओ, अब आपको मालू में, चार बजे फिर खड़े होते हैं, फिर टाई कसो, फिर वो कसो, फिर निकलो, दोस्तों के साथ यह कर लो, चोथे दिन पकड़के बैठा लेंगे, कौन सी मिटिंग है, पहले यह पता तो, आप क्या करते हो, भाई जुड़ जाना, भाई तू ही है, तेरी वज़े से मेरी मर्सेडीज आएगी, चाचा जुड़ जाना, जीज़ा जीज़ जुड़ जाओ नहीं चलेगा, यह बिजनिस भाई गिडगडाने का नहीं है, इस बिजनिस में एक सोचाज से बना लो, इस बिजनिस को करते समय आप किसी से कुछ लेने नहीं जा रहे हो, आप उसको कुछ देने जा रहे हो, देने जा रहे हो, कॉलर हमेशा उंची रहनी चाहिए, क्लियर ह तो dress code अपनाना है, उसकी बाद हर महीने कम से कम पचीस सो रुपे के product खरीदने हैं, कितने हैं? पचीस सो रुपे के, थोड़ा दर्द होगा, थोड़ी दिक्कत होगी, खरीदो घर में यूज नहीं होते हैं बाहर सेल करो बाहर सेल करो, दो-तिन कस्टमर बना लो हजार का घर में यूज करो, बाहर पंद्रा सो का बेचो पचीस सो का जब समान खरीद होगे तो क्या होगा पचीस सो रुपे का जब आप समान खरीदते हो तो उनतिस सो रुपे का समान होता है पचीस सो में पढ़ता है पहला फाइदा कितने का हुआ पचीस सो रुपे का समान खरीदते हो दस परसेंट का फिरी मिलता चालिस से साथ परसेंट समान सस्ता पड़ता है लेकिन हमारे साथ समस्या पता है कि आम सीखतेने के लिए तैयारी नहीं है बहुत सारे लोगों को देखता हूँ 19 तारीक को आएंगे 1000 रुपय का समान देदो जी अब भाई 17 कोई आ जाता 10 परसेंट का फिरी मिल जाता 30 नहीं है न वो फिरी का भी नहीं ले रहा हो क्योंकि सीखा नहीं कभी भी तो अगर 10 परसेंट का प्रोडेक्ट चाहिए तो 17 से पहले खरीदारी करें और अगर 17 परसेंट का एक्ट्रा फायदा चाहिए तो 12 से पहले 25 की खरीदारी करें तो अगर आपको बहुत बड़ा बिजनिस कम समय में करना है तो आज सब कसम खाके जाएंगे कि आज के बाद हम 100% 2500 रुपे का प्रोडेक्ट खरीदेंगे कैस कर सकते हैं बास समझ मारी है फिरी की चीज भार मार्केट में कुछ नहीं छोड़ते हैं लोगों से 25 रुपे किलो आलू दिया भाई 20 लगा ले टमाटर 30 रुपे 25 लगा ले कितना गड़ाते हैं तो गड़ानी की जरूत नहीं है तो 40 से 60% सस्ता मिलता है 25 रुपा प्रोडेक्ट 100% यूजर आप बन जाएंगे कोई भी बार से आता है उसको बताने की जरूत नहीं कर रहा है और आपने चाई की बहुत खूबिया उसको बताई है एक दिन रात को क्या हो उसके घर में रिस्तेदार आ गए उसके घर में रिस्तेदार आ गए और उसके घर में चाई खतम होगे यह वाइफ ने चाई ले किया और सारी दुकाने बंद है बागा बागा किसके पास आएगा अगर आपने डिस्प्ले में रखी हुई है रोज उसको दिखती है तो किसके पास आएगा बाई सब एक बार चाहे देना आप चाहे लेके जाओगे घर में वाइफ अच्छा वो चाहे एक दिन पिएगा या पूरे महीने पिएगा अब उसके वाइफ के पेट के अंदर जो है वो गैस रहती थी ठीक है या उसके खुद के गैस रहती थी मजबूरी में चाय आपसे ले गया क्योंकि रिष्टिदारों को पिलानी थी कई बार आपने बताया नहीं लेकिन मजबूरी में चाय ले गया और वो चाय लेके खुद पी रहा है और उसकी वाइफ की गैस खतम हो गई तो वाइफ उसको और देगी आज के बाद चाय लेनी है तो यही लेनी है दूसरी मतले की आना काम होगया नहीं होगया दिस्टिटर बनगया नहीं मनगया तो पांच से दस अजार के प्रोडेक्ट हर समय आपके घर होने चाहिए क्योंकि हर समय सेंटर नहीं खुला रहता तो शुरुवात में 10,000 के प्रोडेक्ट खरीदो एक बार की इंवेस्टमेंट है छोटे से बिजनिस करने के लिए भी मुफली की रेड़ी लगाने के लिए 10,000 की रेड़ी खरीदनी पड़ती है तो 10,000 के प्रोडेक्ट रखो आपक अपने लिए फिर ताली बेजादी आप सीखने के लिए आये हैं तो आप सीखने के लिए ज़रूर तरिया रहना है यह बिजनिस सीखने चलता है एंट्री कैसे डाली जाती है शीखना है बहुत सारे लोगों को 2-3-3 महीने 6-6 महीने 8-8 महीने 1 साल हो गया एंट्री डालने बहुत एजी है एक बार सीखेंगे तो आज आएगे अपने अप्लाइन को आज ही बठाईए जाने के बार सर एंट्री कैसे डाली थी मुझे मुझे सिखा हो ठीक है डिपेंड नहीं रहना किसी के उपर बिजनिस कैसे चेक किया जाता है बहुत सारे लोगों को आता ही नहीं है क्या वॉल्म क्या पीवी कितने काश काई ऐसा होगा आपका लेबल टच्च होने वाला होगा आप समाने खरीट पाएंगे दस पीवी का 10 पीवी कम है या 1 पीवी कम है आपका लेवल चुड़ जाएगा तो बिजनिस कैसे चेक किया जाता है ज़रूर देखें ठीक है उसक निकलते हैं या कैई बार हम सरीर से पसीनी की स्मैल आती है, तो सामने वाले को अच्छा है लगता है हम पब्लिक डिलिंग के अंदर लोग व्यवार भूक में इस छिखाए जाएगा आपको मुह से हमारे समयल नहीं आने चीए जब हम किसी बात करें तो मुह से समयल नहीं आने चीए अगर किसी कारण से आती है तो जब भी किसी घर में जाए तो इलाइची खाके जाए कुछ ऐसी कि बदबू नहीं आने चीए कहीं जाएं तो सौक्स फटी होई नहीं होने चीए हमारी पता लगे आप करोड़ो रुपे का बिजनिस दिखा रहे हो और सौक्स के अंदर से अंगुठा निकल रहा बार वह अंगुठा देख रहा हो करोड़ रूपे नहीं देखेगा तो सौ बूरा भी देदो तो भी कोई समस्या नहीं है ठीक है अब वो डेली यूज़ कर रहा है एक महीने बाद खतम हो जाएगा अब खतम होने के बराबर की दुकान पर जाएगा क्या बाइस सब ये वाला डियो देदो तो मैंने भी पहली बार देगा ये तो कहीं मिलेगा नहीं क लाइब घैमिस्ट के पास जाएगा ये दियो देदो कहीं उसको दीओड नहीं मिलेगा फिर किसको कॉल करेगा ये कौन सा टीओ कहीं नहीं मिलता आप ईजए और बनानी है उसके बाद अप्लाइन कि इजद करनी है बहुत सारे लोग अपने अप्लाइन की रिस्पेक्ट न पाथ लड़ाई जगड़ा हो जाये, डाउन लैंने शेर नहीं करें कभी, विध्यार लखें, कभी भी डाउन लैन में शेर मत करें, applyin से अकेले में बात करें, कोई नेगिटिव बात अगर करनी है तो applyin से करें बात, और कोई positive बात करनी है तो downladに करें, लोग उल्टा करतें, क्या करते हैं negative बात कहा बात करते हैं down line से यानि जिस पेड़ बेठे हैं उसी को काट रहे हैं तो apply जो है कभी भी negative thought आया कोई गलत बात करनी है apply से अकेले कमरे बेठें किसी के सामने बुराई मत करें apply लाक बुरी सही आपकी apply लेकिन उसकी बुराई बिल्कुल भी नहीं करनी है ठीक है और डाउनलें की हमें सा रेस्पेक्ट करनी है दोनों के सम्मद से बिजनिस चलेगा उसके बाद अपने नॉलिज लेनी है यूट्यूब से सेमिनार से अपलाई से यह तीनों आपको प्रोडेक्ट नॉलिज दे सकते हैं उसके बाद सभी टूल्स आपके पास होनी चाहिए जिसमें से बहुत ही शांदार टूल है जिसको दिखाने के बाद अच्छे अच्छे आदमी का एंटीना जो है पूरी तरीके से इल जाता है यह क्या है जी यह हमारी लक्जरी कार्बुक कार्बुक नहीं अब इसको मोलते हैं लक्जरी कार्बुक ठीक है जिस इंसान को प्लान दिखाने के बाद ऐसे गुमाद हो ना उसको चक्करानी शुरू जाते हैं इसके अंदर BMW, Audi, Mercedes, Jaguar गा दुश्री कार्बुक अफसाइड में पड़िए है सब लोग इसी कार्बुक को लेते हैं तो यह कार्बुक सब के पास होनी चीए, वाइस मैगजन सब के पास होना चीए, knit السब के बेहगे ज़्यादा जरूरी है, तो क्या-क्या टूल्स मैं साथ बैच्प समझ सकते हैं कि उसके बाद आपको लीडर क्यों बना है रहे हैं को ध्यान से पटाने जा रहा हूं बनना चाहते हैं लीडर में दिखाता हूं यहांपर कोटेशन दिखिए क्यों मैं ने पढ़ाता यदी एक भेड, ज्यांते सुनना, यदि एक भेड 100 सेरों का नेतरत्व करती है, तो 100 सेरों का वैबार भेड जैसा हो जाता है, सुनिए कहा बता अपने, अगर सेर बहुत छोटे छोटे बच्चे हैं, और बेड़ एक बड़ी है यह सो बच्चों के साथ आप एक बड़ी बेड़ को बैठा दो और किसी दूसरे शेर से मिलने मत दो तो इनका व्यवार कैसा हो जाएगा सो शेरों का बेड़ जैसा है यह बहुत पुरानी कहावत है और यह सच है ठीक है इसके विपरीत यदि एक शेर को सो बेड़ों का नेतरत करवा दो आप तो सो बेड़ों का जो व्यवार हो कैसा हो जाएगा शेर जैसा हो जाएगा clear है बात समझ में अरही है इसी तरहर्य यदि वेस्टिज में आपका नेत्रत जवर्दस्त होगा तो आपकी team भी जवर्दस्त होगी यानि की नेत्रत तो मतलब आप आपका leader अखर ज़वर्दस्त है तो team भी जवर्दस्त बनेगी ठीक है तो आपको जबर्दस्ट बनना आपका नेतर तो बढ़िया होना चाहिए इसलिए आपको लीडर बनना है लीडर्शिप की ट्रेनिंग हमारी एक है दो तिन गंटे की वो नेक्स टाम में लीडर्शिप की पूरी ट्रेनिंग दूंगा उसमें स्टॉपिक को क्ल गता हूं कि बाहर कि जो नौकरी चुटे मुटे बिजनुस अन। चुवत ऑनवेश इसलों wrap द॑न होगे टो खेंगे और यहीं बनना चाहिए ये इक छोटा सा टॉपिक मैं क्लिर करूँ का आपके सामने- वेस्टिज में जबर्दस लीडर बनने के लिए आपको क्या करना है अगर आपको लीडर्शिप के गुर सीखने हैं तो आपको लीडर्शिप सबको सभी से समझना होगा कि नेक्ट उसमें में क्लियर करूंगा लीडर्शिप सब्द के अंदर तीन शब्द बनते हैं क्या बनत सब्द में दूसरा सब्द आता है लीडर अगर इसको पूरा पढ़ोगे तो क्या होता है एक कहवत आपने सुन्योंगे सिदार सिंग जी बोलते है कि जैसी राजा वैसी परजा उसका प्रभाब पढ़ता है तो जैसे आप होंगे वैसी ही आपकी टीम में लोग होंगे अगर आप एक्टिव हैं तो आपके टीम में लोग एक्टिव होंगे आप ड्रेस कोट के अंदर आपके टीम में लोग ड्रेस कोट पहनेंगे आप 100% प्रडेक्ट यूजर है तो आपके टीम में 100% प्रडेक्ट यूजर होंगे आप खुद प्लान देते हैं तो आपके टीम में न जिसके पास knowledge होगी, यह leadership का पूरा मतलब होता है, ठीक है, अब यह क्या दिख रहा आपको, यह अपने कही बार देखी होगी, अपने अपने नजरीश और कही बार बैठे भी होगे, आज इसका एक बहुत बढ़िया रूप में आपको दिखाता हूँ, क्या है यह, train, इसके आ तो power डबबों की है या engine की है, आप वेस्टेज में डबबे बनना चाहते हैं या engine बनना चाहते हैं, अब फैसला घर जाके कर लेना, अगर प्लान नहीं देना शुरू कर रहे तो क्या हो आप, product यूज नहीं कर रहे तो क्या हो आप, dress code maintain नहीं कर रहे तो क्या हो आप, आपक इन्जन को आज बहुत गहराई से मैं आपको समझाने की गोशित करता हूं, देखो, engine का काम क्या होता है, सबसे पहले या इन्सान को उसकी मंजिल तक पहुँचाता है, ये engine का main काम होता है, तो हमें, हमारी टीम में जो लोग जुड रहे हैं, आज से अपनी सोच, अपनी thought process उसको बदल दो, आज के बाद ये मैं सोचो कि मेरा बिजनिस कैसा चले, आज के बाद ये सोचो कि मेरी टीम का बिजनिस कैसे चले, आज के बाद ये मैं सोचो कि मेरा चेक कितने का बनेगा, आज के बाद ये मैं सोचो कि मेरी डाउनलन का चेक कितने का बनेगा, क्योंकि आप इस दुनिया में तेरे इक्षा के बगर पतता नहीं है तो मुझसे जो भी काम करवाएगा वह तू करवाएगा उसका जिम्मेदार में नहीं तो जिम्मेदारी किसी हो गई अब वो सही करवाएगा गलत करवाएगा आपसे जिम्मेदारी उसके उपर डाल दो पर डर जायागा भाई इससे गलत काम करवाना ही नहीं है हो भी रहा होगा तो रोक देगा कहीं नहीं से ठीक है दूसरी बात क्या करना है मैं बहुत खुबसुरत तीम के अंदर जोइन कराया है, इन सब लोगों को बना दो मुझे कुछ नहीं चाहिए, क्या बोलना है? क्या बोलना है? मेरी टीम में जो छे लोग है ना बगवान, बस इनको क्राउन बना दे, इन सब के चेक जो हैं, 3-3 रुपे महिने करा दे, मुझे तुछ से कुछ नहीं चाहिए है आपको क्या मिलेगा आपको क्या मिलेगा उनका 3-3 लाग का चया का रहा होगा तो आपका कम से कम 20 लाग रुपे का चया का रहा होगा भगवान को बना सकते हो लेकिन हम क्या मांगते हैं भगवान मेरा बिजनिस चला दो भगवान कहागा बहुत सारे और लेन में ल जरूँ थे ठीक है और हमारी टीम में बहुत सारे इंजने एक बार सबके लिए तालीब जा दो आप तो सबसे पहले ये आपको अपनी मंझिल तक पहुचाता दूसरा क्या काम होता है इंजन का दूसरा आखरी डब्बे को भी साथ में लेके चलता है इंजन कभी यह कहता है नहीं नहीं तू तो सबसे पीशे लगा वह तिरे को साथ नहीं लेके जाओंगा आखरी डब्बे को भी साथ लेके चलता है तो अपलाइंग कैसी होना चीए नित्रत तो कैसा होना चीए कोई भी आए कितनी भी depth में क्यों ना हो उसके साथ भी मुझे काम करना उसको भी crown बनाना है बात समझ मारी यह नहीं कि उपर उपर वालों को ही करना है जो भी आए उसको crown बनाना है एक बार को आप हैं उसके बीच में एक आदमी है बीच वाला काम नहीं करना अब नीचे वाले को पगड़ो नीचे वाला कामी अब होगा बीच वाला कभी चल वो जाएगा समझ रहे बात को तो इंजिन का पहला काम होता सबसे पहले आपको मंजिल तक कुछाता है दूसरा आखरी डव्य को भी साथ में लेके चलता है तिसरा उसका मंजिल पर जाने वाला रास्ता पहले से बना हुआ होता है कभी देखा आपने कि आगे आगे पट्री बिशाई जारी हो पीछे पीछे ट्रेन चल रही हो पहले पट्री बिशती है फिर ट्रेन खड़ी होती है या पहले ट्रेन खड़ी होती है फिर पट्री बिशती है मतलब एक होगा दक्टर देखते हैं दक्टर है माल लीजिये उसको MPPS की डिगरी मिल गई और उसने क्लिनिक खुल लिया और क्लिनिक खुलने कौने कब एक पेशन्ट आया और पेशन्टांकि भोलता है इंगेक्षन लगाना वो जो कहता है ले तो ले थो दोक्टर बोलता है मेरे को MBBS की डिगरी मिली है और आपको बहुत बहुत शुब काम ना है दिल से धन्यवाद कर रहा हूँ किस बात का आप मेरे पहले कस्टुमर हैं जिसको मैं इंगेक्शन लगाने जा रहा हूँ क्या बोलेगा हो जिसको MBBS की अल्रेडी डिगरी मिली हुई है अगर यह डॉक्टर बोल दे तो उटके भाग जाएगा वो तो MBBS डॉक्टर था आप पता क्या हो आप डॉक्टर की दुकान पर क्या डॉक्टर चाहे लेने चला गया आपका दोस्त है सामने वाला पेशंट आप आपने पेशंट को लेटा लिया और आप बोल रहे हैं उसको कि मैं डॉक्टर नहीं हूं लेकिन जबरदस्ती तिरों को इंजेक्शन लगाऊंगा लगवाएगा क्या वह भाग जाएगा आपका हाथ मों तोड़के उन्हीं लगवाएगा क्यों आप डॉक्टर नहीं हो हम क एक सकतल कर देते हैं बार जाएं कि ओली जनकारी से ठीक है पहला का मिचन का आपको मन्जिल तक पहुंचाता है दूसरा आखरी डब्यको भी सात मिले कर जाता है तीसरा उसका मंजिल पे ले जाने वाला रास्ता बिलकुल क्लियर होता है तो प्लैनिंग पहले से तयार कीजी अगले पांस साल की, कि अगले पांस साल चैक कुछ हो जाए मुझे वेस्टीज को छोड़ना, नहीं है, कितने भी चैलेंज आए मुझे वेस्टीज को छोड़ना, नहीं है, कितने लोग ताना मारें, कितने लोग मज़ा कुड़ना है, मुझे वेस्टीज को छोड़ना, नहीं है क्योंकि सब के सब्द चेंज हो जाएंगे जिस दिन मैं कामियाब हो जाएंगा और यह दुनिया का नेचर है और आखरी सबसे बड़ी चीज में आपको बताने जा रहा हूं चोथा इंजिन की सबसे बड़ी खुबी क्या होती है आग खुद को लगाता है डबों को नहीं ख अगर सेमिनार बढ़िया हुआ तो किस की वह से वह दाव्लाइंच की वह से समिनार बेकार वह सबसे पहले जिम्मेदाणी मेरी है ठीक है यानि कि लीडर वो로 ہोता है जो ikiे जीजों को सब से पहले पहले क्कुलब शुखार करें जैसे भी तीन राजेमें मोदीसर्कार हारी तो सबसे पहले आगे किस ने उसका वो लिया? चलिए, ये मिटिंग हमारी यहां पर खतम होती है, एक बार जोड़ा तालिया आप सब लोग अपने भी बजा लीजिए